हेलो एवरीवन, आज हम एक अलग तरीके से बहुत ही टेस्टी पत्ता गोभी बनाएँगे। इसके लिए मैंने एक पत्ता गोभी को बारीक काट लिया है। एक बारीक कटी हुई स्प्रिंग अनियन, पाँच छः लहसुन, दो अदरक, पचास ग्राम चने की दाल, बारीक कटी हुई प्याज, सात से आठ हरी मिर्च, कोतमीर, करी पत्ता, कसूरी मेथी, दो अंडे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच राई, एक चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। सबसे पहले कढ़ाई में तीन चम्मच तेल डालिए। अब इसमें बारीक कटे हुए पाँच से छः लहसुन डालिए, दो बारीक कटी हुई अदरक, एक चम्मच सरसों डालिए, सात से आठ हरी मिर्च डालिए और इसे कुछ देर पकाइए। अब इसमें एक बारीक कटी हुई प्याज डालिए। फ्लेम को मैंने मीडियम टू हाई रखा है। जब प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो जाए तो इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालिए, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालिए और इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करिए। 50 ग्राम चने की दाल को एक घंटा पानी में भिगाकर अब इसमें डालिए। आप चाहो तो दाल को थोड़ा सा उबाल कर भी इसमें डाल सकते हैं। सारे मिश्रण को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब इसमें पत्ता गोभी डालिए। अब इसको अच्छी तरीके से मिला लीजिए। देखिए अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है और गोभी थोड़ी सॉफ्ट भी हो गई है। अब हम इसमें स्प्रिंग अनियन डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें दो चम्मच कसूरी मेथी डालिए। इसमें लाल मिर्च डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी हरी मिर्च डाल दी है। और कुछ कोतमीर डालकर इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। तो हमने इसे हाई टू मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पका लिया है। अब हम इस पर ढक्कन ढककर लो फ्लेम पर और 10 मिनट के लिए रखेंगे। अब ये सॉफ्ट हो गई है। अब हम एक दूसरी कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे और दो अंडे डालेंगे।
अब इसे सौटे कर लीजिए। देखिए हमें इसे इस तरीके से बनाना है। अब इस अंडे को गोभी में डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए अब ये रेडी हो गया है। तो देखिए ये बनाने में भी बहुत ही सिंपल था और ये बहुत ही टेस्टी है। आप इसे चपाती, पराठा, चावल सबके साथ सर्व कर सकते हैं। ये सबके साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।